चलिए देखते हैं, ये हमारी गाड़ी है और अब गाड़ी के बैटरी के बारे में जान लेते हैं। पहले किस टर्मिनल को खोलना चाहिए। ये हमारा पॉजिटिव टर्मिनल है और देखिए यहाँ प्लस का भी चिन्ह दिया हुआ है, इसको अच्छे से कवर करके रखती है कंपनियाँ। और ये हमारा नेगेटिव टर्मिनल है, यहाँ माइनस का चिन्ह दिया हुआ है। तो गाड़ी के केस में क्या होता है कि पहले हमें हमेशा नेगेटिव टर्मिनल को ही खोलना चाहिए। आपके मन में आ रहा होगा कि ऐसा क्यों करना चाहिए, तो इसके जवाब इसी वीडियो में मिलेगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। गाड़ियों के अंदर लगे बैटरी में हमें इसलिए नेगेटिव को पहले खोलना चाहिए क्योंकि गाड़ियों का कनेक्शन कुछ अलग होता है। इसमें कई सारी छोटे छोटे जगह पर हमें कनेक्शन की आवश्यकता होती है। तो उस समय हमारी वायरिंग को आसान करने के लिए हम क्या करते हैं, हमारा जो ये नेगेटिव पॉइंट को गाड़ी की बॉडी से ग्राउंड कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि हमारी पूरी गाड़ी के अंदर नेगेटिव पॉइंट आसानी से मिल जाता है। उससे क्या होता है कि हमारा जो फेज का वायर होता है वो एक ही वायर को हम ले जाते हैं और न्यूट्रल जहाँ भी हमें सामने मिलता है वहाँ से हम पॉइंट कर लेते हैं और हमारा देखिए लोड जल सकता है, जहाँ भी हम उसको यूज करना चाहें हो सकता है। तो ऐसा हम वायरिंग को आसान करने के लिए करते हैं। तो पूरा जो न्यूट्रल होता है पूरी गाड़ी की बॉडी से ग्राउंड रहता है, तो हमारा बस एक फेज को गाड़ी के आगे से लेकर के पीछे तक वायरिंग में यूज किया जाता है और न्यूट्रल जहाँ भी हमें सामने मिलता है न्यूट्रल का पॉइंट वहाँ से ले करके यूज करते हैं। तो अब आपके मन में आ रहा होगा तो इससे हमें न्यूट्रल को क्यों पहले खोलना चाहिए, फेज को क्यों नहीं? तो इसलिए कि हमारा न्यूट्रल जो है गाड़ी की पूरी बॉडी में कनेक्ट है, तो अर्थ के लिए कनेक्ट है, तो ये न्यूट्रल पॉइंट गाड़ी की पूरी बॉडी में है। तो हमारा जब यदि हम ये फेज को खोलते हैं, यहाँ से फेज वायर को खोलते हैं और ये हमारा टर्मिनल जो है यदि कहीं भी गाड़ी की किसी भी बॉडी में टच करता है तो स्पार्क करेगा, शॉर्ट सर्किट होगा और उससे हमारी बैटरी की लाइफ भी कम होगी और शॉर्ट सर्किट से कुछ खतरा भी हो सकता है, आग भी लग सकती है। तो इसलिए व्हीकल के केस में हम पहले न्यूट्रल को ही खोलेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो से हमें ये जानकारी मिली कि हमें यदि घर के इन्वर्टर का कनेक्शन खोलना है तो फेज़ या न्यूट्रल दोनों में से किसी को भी पहले खोल सकते हैं, लेकिन यदि हम अपने कार की बैटरी को खोल रहे हैं तो पहले हमें नेगेटिव को ही खोलना होगा।
नहीं तो कहीं यदि फेज गलती से भी कहीं बॉडी में सटता है तो स्पार्क होगा और शॉर्ट सर्किट का खतरा रहेगा। तो दोस्तों वीडियो छोटा था मगर बेसिक नॉलेज के ऊपर था।
तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे channel Bokaro wedding car point पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।